दोस्तों ये हैं दो स्मार्टफोन्स जो बिल्कुल रियलमी ने हाल ही में लॉन्च करे हैं। दोनों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं, बजट स्मार्टफोन्स हैं। एक है दोस्तों रियलमी का C31 और दूसरा बहुत ज़्यादा पॉपुलर C35। C31 मिल जाएगा दोस्तों आपको दस हज़ार का, C35 बारह हज़ार का, एक टेन थाउजेंड का है, दूसरा ट्वेल्व थाउजेंड का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको दो हज़ार सस्ता C31 लेना चाहिए C35। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप इसको एक लाइक कर दीजिए ज़रूर। और दोस्तों रेट जो है वो थोड़े चेंज होते रहते हैं, कई बार सेल लग जाती है ऑनलाइन, घटते रहते हैं रेट। तो लेफ्ट साइड पर जो दोस्तों ऑप्शन आ रहा है व्यू प्रोडक्ट्स का, इस पर क्लिक करके एक बार रेट जरूर चेक कर लीजिएगा। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो और सस्ते हो गए हो दोनों, तो चेक जरूर कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं C31 के साथ आपको दस हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर यूज़र मैनुअल है इसके। दोस्तों कवर इसके साथ आपको नहीं दिया गया। इसके बाद मिलता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, जो मेरे पास है सिल्वर टाइप के कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। एक टाइप सी केबल दोस्तों इसके साथ आपको नहीं दी गई। जी हाँ, इसके अंदर दोस्तों ये कमी है, USB to micro USB cable मिलती है इसके साथ। लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी तो अच्छी है, काफ़ी बड़ा चार्जर है, लेकिन दोस्तों ये सिंपल टेन what का दिया गया है, दस वॉट का चार्जर ही आपको मिलता है, फास्ट नहीं मिलता। तो दोस्तों ये सारा सामान तो आपको मिलता है दस हज़ार में रियलमी के C31 के साथ, जो काफ़ी ज़्यादा लेटेस्ट है। चलिए देखते हैं, अगर आप दो हज़ार जो है नहीं बचाते अपने और ज़्यादा खर्च कर देते हैं C35 पे, तो बारह हज़ार में उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है और फ़र्क कितना है दोनों में। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं C35 को, इसकी भी पैकिंग आपको बिल्कुल वैसी ही मिलती है C31 की तरह। सबसे पहले एक सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ मिलता है। यूज़र मैनुअल के बाद दोस्तों आपको कवर इसके साथ भी नहीं दिया गया है, ये दोनों में कमी है। इसके बाद मिलता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, जो मेरे पास है ब्लैक टाइप के कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। एक टाइप सी केबल दी गई है इसके साथ, तो ये पहला फ़र्क है दोस्तों। Realme C35 के अंदर आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, जो C31 के साथ नहीं दी गई, तो ये फ़र्क है। दूसरा फ़र्क आपको मिल जाता है दोस्तों चार्जर को लेकर। इसके साथ दोस्तों आपको चार्जर जो है फास्ट मिल जाता है एटीन what का, तो इसके साथ आपको दोस्तों अट्ठारह वॉट का चार्जर दिया गया है, जो आपको C31 के साथ नहीं मिलता। तो दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं उनमें आपको दो चीज़ों का फ़र्क मिल जाता है। C35 के साथ आपको एक तो टाइप सी केबल दी गई है, दूसरा चार्जर फास्ट मिल जाता है, बाकी कवर दोनों के साथ नहीं है। तो अगर आप दो हज़ार रुपये ज़्यादा खर्च करते हैं तो C35 में आपको ये दो खूबियाँ और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं। तो इतना फ़र्क है इन दोनों में बॉक्स के अंदर सामान में। चलिए बात कर लेते हैं अब दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो लेफ्ट साइड पर C35 का ब्लैक टाइप का कलर आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी है। लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है, बहुत ज़्यादा शाइनी फ़ोन है दोस्तों ये। दूसरी तरफ दोस्तों C31 का आपको डिज़ाइन मिल जाता है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का, तो इस पर स्क्रैचेस जो है दोस्तों कम आएंगे और दोस्तों डिज़ाइन की क्वालिटी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। लेकिन C35 का जो बैक पैनल है दोस्तों आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्लैट है। तो देखने में तो वैसे सिल्वर टाइप का कलर भी C31 का बढ़िया लग रहा है, लेकिन दोस्तों जो डिज़ाइन का पैटर्न है वो आपको ज़्यादा लेटेस्ट मिलता है C35 के अंदर। इसके अंदर आपको बिल्कुल आईफोन लुक में डिज़ाइन दिया गया है, आईफोन 13 सीरीज़ की तरह। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कैमरे का डिज़ाइन, कैमरे का भी अभी देखेंगे दोस्तों कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया है कैमरे को लेकर। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे दोस्तों C31 भी कम नहीं है, आप देख सकते हैं इसके कैमरे का मॉड्यूल क्या ज़बरदस्त लग रहा है इस बजट में दोस्तों। दस हज़ार में काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन है इसके अंदर, लेकिन दोस्तों और ज़्यादा बेटर तो C35 ही है। अभी की मार्केट में दोस्तों ये डिज़ाइन को लेकर किंग है इस बजट में, बहुत ज़्यादा प्रीमियम डिज़ाइन इसके अंदर आपको मिलता है काफ़ी कम रेट के अंदर। लगता नहीं ये फ़ोन दोस्तों बीस बाईस हज़ार से कम होगा, लेकिन दोस्तों प्राइस इसका बारह हज़ार है। आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट ज़रूर कर दिएगा। मुझे दोस्तों C35 का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो दोनों के अंदर आपको दोस्तों साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है और दोस्तों दोनों ही के अंदर आपको आईपीएस डिस्प्ले मिलती है। एचडी डिस्प्ले दी गई है C31 के अंदर और दोस्तों full HD plus display आपको मिल जाती है C35 के अंदर। तो इस चीज़ का फ़र्क है। बाकी क्वालिटी भी अभी देख लेते हैं दोस्तों, कलर्स क्वालिटी में आपको कितना फ़र्क मिलता है। अब बात करें उससे पहले दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में कि ये चलाने में कैसे लगते हैं दोनों ही फ़ोन्स। तो दोस्तों यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसा मिल जाता है। आर एडिशन दिया गया है दोस्तों रियलमी UI का। इसके अलावा दोस्तों आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। तो दोस्तों फ्रंट से देखने में तो दोनों ही फ़ोन्स बिल्कुल एक जैसे हैं, चलाने में भी आपको एक्सपीरियंस बिल्कुल एक जैसा ही मिल जाता है दोनों के अंदर। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो डिस्प्ले के अंदर रिफ्रेश रेट मिलता है वो नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्स का ही है। तो डिस्प्ले में नाइन्टी हर्ट्स का रिफ्रेश रेट आपको दोनों में से किसी में भी नहीं दिया गया। बाकी दोस्तों इन दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको दिखा देता हूँ। C31 की आप देख सकते हैं फुल है और C35 की भी आपको दोस्तों अब मैंने फुल कर दी। अब मैं आपको करीब से दिखा देता हूं। तो दोस्तों आप क्लियरली वैसे फ़र्क देख सकते हैं क्वालिटी के अंदर। डिज़ाइन तो दोस्तों आपको दोनों के अंदर बिल्कुल एक जैसा दिया गया है, नॉच वाला। एजिस बेजल्स भी लगभग बराबर मिल जाते हैं, थोड़े से और कम है दोस्तों C35 में। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स, ब्राइटनेस, राइट साइड से आप देख सकते हैं दोस्तों, राइट साइड पर जो C35 है इसकी क्वालिटी आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो ज़्यादा बढ़िया डिस्प्ले होने की वजह से डिस्प्ले की क्वालिटी में दोस्तों आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है C35 C31 के कंपेरिजन में। तो पहला फ़र्क है बॉक्स के कंटेंट्स में, दूसरा डिज़ाइन में और तीसरा आपको फ़र्क मिल जाता है दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर। C35 इन तीन चीज़ों में ज़्यादा बढ़िया है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोस्तों दोनों फ़ोन्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है और वॉल्यूम के बटन्स आपको इसी तरफ दिए गए हैं दोनों में। बाकी दोस्तों साइडों से जो फ्रेम है C35 का ज़्यादा बढ़िया लगता है, ज़्यादा प्रीमियम लगता है, क्योंकि बिल्कुल फ्लैट दिया गया है। सिम की ट्रे दोस्तों दोनों में ऐसी मिल जाती है, आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं इन दोनों ही फ़ोन्स के अंदर। और दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स फोर जी हैं, तो आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों नीचे की साइड से आप दोनों फ़ोन्स को देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। लेकिन C31 का जो दोस्तों स्पीकर है वो बैक पैनल पे दिया गया है, नीचे की तरफ आपको नहीं मिलता। तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है C35। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में फिंगरप्रिंट स्कैनर इस तरफ है पावर के बटन के अंदर। इनकी स्पीड भी अभी चेक करेंगे दोस्तों कौन सा फ़ोन जो है रियलिटी में आपको ज़्यादा फास्ट मिलता है। तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा और एंड तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा दोस्तों ऊपर की साइड से आप देखेंगे दोनों फ़ोन्स को तो आपको प्लेन डिज़ाइन मिल जाता है। ऊपर की तरफ आपको दोनों ही फ़ोन्स के अंदर कुछ नहीं दिया गया। नॉइस कैंसिलेशन माइक होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। इन दोनों के अंदर दोस्तों आपको एंड्रॉइड का 11 वर्जन दिया गया है, 12 दोनों में से किसी में भी नहीं मिलता, होना चाहिए था दोस्तों लेटेस्ट फ़ोन है, तो ये चीज़ आपको दोस्तों दोनों में देखने को नहीं मिलती।
इसके अलावा दोस्तों बात करें इन दोनों फ़ोन्स के फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड को लेकर, तो देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको फेस अनलॉक की स्पीड दिखा देता हूँ। लेफ्ट साइड पर C31 है, राइट साइड पर C35। वैसे तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी फास्ट वर्क कर रहे हैं, इस चीज़ में बड़ा फ़र्क नहीं है, लेकिन दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर में C31 की स्पीड आप देखिए, ये मैंने टच किया और ऐसा अनलॉक होता है, ये थोड़ा सा स्लो, लेकिन दूसरी तरफ C35 जो है दोस्तों कुछ इस तरीके से इंस्टेंट अनलॉक होता है। तो दोस्तों आपको स्पीड ज़्यादा बढ़िया मिलती है C35 के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर की। चलिए दोस्तों दोनों फ़ोन्स को एक साथ रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं किसमें ज़्यादा टाइम लगता है। बाकी दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है, four G B, sixty four G B. इसके अलावा दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है C31 के अंदर आपको दिया गया है यूनिसॉक का टाइगर T612, और दोस्तों C35 के अंदर आपको यूनिसॉक का टाइगर T616 processor दिया गया है। अब दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, तो वैसे दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी अच्छे हैं परफॉर्मेंस को लेकर बजट में, लेकिन दोस्तों आपको और ज़्यादा बेटर मिल जाता है C35। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो दोनों के अंदर आपको दोस्तों बैटरी पाँच हज़ार एम एच की दी गई है, फाइव थाउजेंड एम एच की। दोस्तों बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से एक दिन का मिल जाएगा, लेकिन C35 में ये चीज़ बढ़िया है दोस्तों, चार्जर जो है इसके साथ आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है। रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर C35 winner है। कुछ एप्लीकेशंस भी ओपन करके देखते हैं दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर, देखते हैं किसमें स्पीड आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर देखिए मैंने एप्लीकेशंस ओपन करी तो स्पीड आपको कुछ इस तरीके से मिलती है। नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको इतना फ़र्क देखने को नहीं मिलता, लेकिन दोस्तों जब आप गेम वगैरह खेलेंगे तो C35 के अंदर आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी। कैमरे की बात करें तो दोस्तों C31 में आपको मेन कैमरा थर्टीन एम पी का मिलता है, तेरह मेगापिक्सल, और C35 के अंदर आपको फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा दिया गया है, पचास मेगापिक्सल। दोस्तों कलर्स के अंदर आप फ़र्क देख सकते हैं क्लियरली, C35 आपको कैमरे को लेकर और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। इन दोनों के कंपैरिजन में तो C35 बढ़िया है, लेकिन अगर आपको दोस्तों कैमरे की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो मैं आपसे यही कहूँगा इस बजट में, वैसे बारह हज़ार के बजट में और दूसरे फ़ोन्स भी आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा चैनल में, और दूसरे फ़ोन्स की वीडियोस भी एक बार ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपको कैमरे की वजह से ही फ़ोन खरीदना है। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के कंपैरिजन में कैमरे को लेकर C35 winner है। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों सबसे मेन चीज़ आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए दोस्तों डिस्प्ले के कंपैरिजन में C35 ज़्यादा बढ़िया है, इसी के साथ आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो भी C35 ज़्यादा बढ़िया है, और दोस्तों आपको कैमरा बढ़िया चाहिए इन दोनों में तो भी C35 ज़्यादा अच्छा है। बैटरी दोनों में अच्छी मिल जाती है, लेकिन चार्जर फास्ट है C35 के साथ, टाइप सी केबल भी है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो भी C35 ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों क्वालिटी वाइज अगर देखा जाए इन दोनों में तो C35 आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। अगर आपको इन दोनों में से कोई सा खरीदना है C31 या C35, तो दोस्तों इन दोनों में C35 जो है आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अगर इन दोनों में से कोई सा आपको खरीदना है तो यही बढ़िया है। मुझे भी दोस्तों यही पसंद आया, क्योंकि चार चीज़ें इसके अंदर आपको क्वालिटी वाइज ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं, ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले, ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन, ज़्यादा अच्छा कैमरा और, और ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस। तो दोस्तों मुझे यही पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको इन दोनों में अच्छा कौन सा लगा, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर। और दोस्तों इनके जो रेट्स हैं वो चेंज होते रहते हैं, कई बार घट जाते हैं, सेल लगती रहती है ऑनलाइन, तो लेफ्ट साइड पर जो दोस्तों ऑप्शन आ रहा है व्यू प्रोडक्ट्स का, इस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा, हो सकता है और सस्ते मिल जाए आपको ये। चलिए दोस्तों मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।